नमस्कार दोस्तों, मैं Sonu Lohiya, Delhi police paper analysis में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप जुड़ेंगे मेरे साथ और देखेंगे जो आज का दिल्ली पुलिस पेपर एनालिसिस है उसमें जीएस से संबंधित जो आपके महत्वपूर्ण प्रश्न है उन्हें आप मेरे साथ मिल करके हल करने का प्रयास करेंगे। तो वर्ष 2020 में जो दिल्ली पुलिस के पेपर कराए गए थे तो उनमें जो जीएस से संबंधित आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो इस सीरीज में हम हल कर रहे हैं। तो आप जुड़ेंगे मेरे साथ और देखेंगे जो आज के आपके जीएस से संबंधित क्वेश्चन है उन्हें आप मेरे साथ मिलकर के हल करने का प्रयास करेंगे। जुड़ जाएंगे सभी जी, जुड़ जाएं सभी और देखेंगे आज के पेपर एनालिसिस का प्रथम क्वेश्चन आपके सामने है। और प्रथम क्वेश्चन में आप देख रहे हैं, प्रथम क्वेश्चन क्या है? प्रथम क्वेश्चन है, राज्यसभा के कितने सदस्य हर दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं और उनकी जगह नवनिर्वाचित उनका स्थान लेते हैं। आपको बताना है कि राज्यसभा के कितने सदस्य हर दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त हो जाते हैं और उनकी जगह नवनिर्वाचित उनका स्थान लेते हैं। आपको बताना है कि कितने सदस्य, एक बटे चौथाई सदस्य हैं या एक बटे चार, आप ऐसे लिख सकते हैं एक बटे चार सदस्य, उसके बाद दो बटे तिहाई सदस्य, दो बटे तीन आप लिख सकते हैं, उसके बाद तीन बटे चार सदस्य, तीन बटे चार और उसके बाद आपका एक बटे तीन सदस्य। इनमें से आपको बताना है कि कौन सा आपका सही है, इनमें से आप बताएंगे। तो आपने पढ़ा होगा जो राज्यसभा होता है, राज्यसभा राज्यसभा का जो कार्यकाल है, एक सदस्य का कार्यकाल, एक सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? छः वर्ष का होता है। तो छः वर्ष का होगा तो आपको याद रखना है, तो एक बटे तीन सदस्य कितने वर्ष के अंतराल पर? दो वर्ष के अंतराल पर। कितने वर्ष के अंतराल पर? दो वर्ष के अंतराल पर आपके रिटायर होते रहेंगे। तो दो में आप तीन की गुणा करके देखेंगे तो कितना वर्ष आएगा आपका? छह वर्ष आएगा। इसलिए आप पढ़ते हैं कि एक बटे तीन सदस्य दो वर्ष के बाद आपके रिटायर हो जाते हैं। क्लियर हो गया। राज्यसभा आप पढ़ते हैं, राज्यसभा क्या है? राज्यसभा। तो आपने पढ़ा होगा केंद्र का उच्च सदन कौन है? केंद्र का उच्च सदन, तो केंद्र का उच्च सदन किसे कहा जाता है? राज्यसभा को कहा जाता है। ये ध्यान रखेंगे। केंद्र का स्थायी सदन कौन सा है? केंद्र का स्थायी सदन, स्थायी सदन कौन है आपका? राज्यसभा। आप पढ़ते हैं स्थायी सदन इसलिए क्योंकि राज्यसभा को क्या है, भंग नहीं किया जा सकता, केवल समाप्त किया जा सकता है, क्योंकि राज्यसभा के एक बटे तीन सदस्य दो वर्ष बाद आपके रिटायर होते रहते हैं और इस तरीके से आपका क्रम चलता रहता है। राज्यसभा, राज्यसभा अगर आपसे पूछे कि स्थापना कब हुई थी, स्थापना, स्थापना आप याद रखेंगे, इसकी स्थापना कब हुई थी? तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन में। कब हुई थी स्थापना? तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन में। और आपसे पूछा जाए इसी में कि इसकी जो प्रथम बैठक है, प्रथम बैठक राज्यसभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? प्रथम बैठक आप याद रखेंगे, प्रथम बैठक कब हुई थी जी आपके? आप याद रखेंगे तेरह मई उन्नीस सौ बावन में। कब हुई थी? तेरह मई उन्नीस सौ बावन में आपकी प्रथम बैठक की गई। क्लियर हो गया। प्रथम बैठक अगर आपसे पूछ रहा है तो तेरह मई उन्नीस सौ आप याद रखेंगे और स्थापना आपसे पूछेगी तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन। आपको याद रखना है राज्यसभा। राज्यसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है आपकी? 250 कुल सदस्यों की संख्या 250 में से आप पढ़ते हैं दो सौ अड़तीस कैसे होते हैं? निर्वाचित होते हैं। और आप याद रखेंगे 12 कैसे सदस्य होते हैं? 12 होते हैं आपके मनोनीत, जो राष्ट्रपति के द्वारा आपके चार क्षेत्रों में से आपके मनोनीत किए जाते हैं। तो चार क्षेत्र आपके कौन कौन से जो आपके मनोनीत होते हैं, चार क्षेत्र भी आप याद रखेंगे। चार क्षेत्र आपके कौन कौन से? एक तो आप याद रखेंगे कला है, एक क्या है? कला है। एक आपका क्या है? एक आपका समाज सेवा, कला समाज सेवा। एक क्या है आपका? साहित्य है, कला समाज सेवा साहित्य। और एक क्या है? एक है आपका विज्ञान, कला समाज सेवा साहित्य। और एक क्या है आपका? विज्ञान। अगर कोई आपका व्यक्ति इन चार क्षेत्रों से संबंध रखता है तो उसे राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत सदस्य के रूप में राज्यसभा में आपका मनोनीत कर दिया जाता है। आपसे पूछा जाएगा राज्यसभा मनोनीत होने वाले प्रथम अभिनेता कौन थे? प्रथम अभिनेता अगर आपसे पूछा जाए, प्रथम अभिनेता याद रखेंगे पृथ्वीराज कपूर। कौन थे? पृथ्वीराज कपूर। और प्रथम अभिनेत्री अगर आपसे पूछा जाए, प्रथम अभिनेत्री कौन थी? इनका नाम भी आप याद रखेंगे, प्रथम अभिनेत्री कौन थी? तो इनका नाम याद रखेंगे, प्रथम अभिनेत्री कौन थी? इनका नाम याद रखेंगे नरगिस दत्त। प्रथम अभिनेत्री जो राज्यसभा के लिए नामित की गई, तो नाम याद रखेंगे, क्या नाम था? नरगिस दत्त। क्लियर हो गया? क्या नाम था आपका? नरगिस दत्त। क्लियर हुआ सभी का? जी, आगे बढ़ेंगे। ये राज्यसभा से आपकी संबंधित जानकारी थी। नेक्स्ट आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है। नेक्स्ट, सालार जंग संग्रहालय किस शहर में स्थित है? सालार जंग संग्रहालय आपको बताना है किस शहर में स्थित है। सालार जंग हैदराबाद, तिरुवनंतपुरम, चेन्नई, बेंगलोर आपको बताना है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका हैदराबाद। कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद। आप पढ़ते हैं चार मीनार कहाँ पर है? चार मीनार, चार मीनार कहाँ पर स्थित है? चार मीनार भी आप याद रखेंगे कहाँ पर स्थित है आपका? हैदराबाद में स्थित है। हैदराबाद को आपसे पूछा जाए हैदराबाद कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ शहर है? मूसी नदी के किनारे बसा हुआ शहर है। हैदराबाद आप वर्तमान में कौन से राज्य की राजधानी है? तेलंगाना राज्य की राजधानी है। हैदराबाद को जब भारत देश आजाद हुआ तो हैदराबाद को कौन से ऑपरेशन के तहत? ऑपरेशन पोलो के तहत, ऑपरेशन पोलो के तहत भारत में शामिल किया गया। और कैसे शामिल किया गया था? सैनिक कार्यवाही के माध्यम से। कैसे? सैनिक कार्यवाही के माध्यम से इसको भारत में शामिल किया गया था। इस समय हैदराबाद का शासक कौन था? इनका नाम भी आप याद रखेंगे। हैदराबाद का शासक कौन था? उस्मान अली। कौन था? उस्मान अली। एक बार पुनः पढ़ लेंगे। हैदराबाद, तो सालार जंग संग्रहालय कहाँ पर है? हैदराबाद। चार मीनार कहाँ पर है? हैदराबाद। मूसी नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? हैदराबाद। तेलंगाना कैपिटल क्या है? हैदराबाद। हैदराबाद को भारत में कैसे शामिल किया गया? ऑपरेशन पोलो के तहत सैनिक कार्यवाही के माध्यम से शामिल किया गया। और उस समय हैदराबाद का शासक कौन था? नाम याद रखेंगे, क्या नाम था? उस्मान अली। ये भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर हो गया? आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन आधार आधारित लेन देन के लिए आयरिस आइडेंटिफिकेशन पेश करने वाला पहला बैंक बन गया है? तो आपको बताना है कि इस तरीके की जो सुविधा है वो देने वाला पहला बैंक कौन बना? एक्सिस बैंक है, केनरा बैंक, आईसीआईसीआई बैंक या यस बैंक। इनमें से आपको बताना है कौन सा बैंक है ऐसी सुविधा देने वाला। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा आपका एक्सिस बैंक। कौन सा बैंक है ऐसा? Axis bank. और एक्सिस बैंक आपसे पूछा जाए स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ तिरानवे। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हेडक्वार्टर याद रखेंगे, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में। कहाँ पर हेडक्वार्टर आपका? मुंबई। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत भारत में है जो निकटतम पूर्ण संख्या में पूर्णांकित करे? आपको बताना है जो भारत का भौगोलिक क्षेत्रफल है विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है। आपको बताना है, संख्या में काउंट करना है। तो आप पढ़ते हैं जी विश्व का जो भौगोलिक क्षेत्रफल है तो भारत कितना प्रतिशत रखता है? दो दशमलव चार प्रतिशत रखता है। कितना रखता है? दो दशमलव चार प्रतिशत। और अगर जनसंख्या पूछे तो लगभग कितना है? सत्रह दस, सत्रह प्रतिशत, ठीक है, सोलह दशमलव आप कुछ कह सकते हैं, लेकिन आप याद रखेंगे रनिंग में कितना आपका सत्रह प्रतिशत। अगर जनसंख्या पूछे, जनसंख्या प्रतिशत भारत में आपका कितना है? विश्व का सत्रह प्रतिशत। और क्षेत्रफल कितना आपका? क्षेत्रफल याद रखेंगे दो दशमलव चार प्रतिशत। कितना है? दो दशमलव चार प्रतिशत। तो यहाँ पे जो आपकी पूर्ण संख्या कौन सी आएगी? पूर्ण संख्या आएगी आपकी दो। और आपसे पूछा जाए विश्व में सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला जो आपका देश है वो कौन? आपका रूस है। कौन है आपका? रूस। और रूस विश्व के विश्व के कुल क्षेत्रफल का अकेले कितना प्रतिशत? ग्यारह प्रतिशत जो अपना हिस्सा है वो रूस में आपका आता है। तो विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना हिस्सा है? ग्यारह प्रतिशत हिस्सा। तो आपका कौन से देश में आता है? रूस में आता है ग्यारह प्रतिशत हिस्सा। और आप याद रखेंगे भारत में कितना आता है? दो दशमलव चार प्रतिशत आता है। और जनसंख्या कितना है आपका यहाँ पे? सत्रह प्रतिशत जनसंख्या आपके यहाँ पे भारत में निवास करती है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट है, भारत की आकस्मिकता निधि का संरक्षक कौन होता है? राष्ट्रपति, नीति आयोग के सीईओ, वित्त मंत्रालय, प्रधानमंत्री। आप बताएंगे आकस्मिकता निधि। तो अचानक जब हमें धन की आवश्यकता पड़ रही है और ऐसे में क्या है, ऐसे में सरकार आपकी संगठित नहीं है, सरकार नहीं है, और ऐसे स्थिति में हमें अचानक धन की आवश्यकता पड़े तो आकस्मिक निधि का आपका क्या है, आकस्मिक निधि का आपका उसमें प्रयोग किया जाता है। तो आकस्मिक निधि का जो विवरण है वो आर्टिकल दो सौ सड़सठ में मिलता है। किसमें मिलता है आपका? आर्टिकल दो सौ सड़सठ में आपका आकस्मिक निधि का विवरण मिलता है। तो आकस्मिक निधि पर जो आपका अधिकार रहेगा वो किसका रहता है? वो रहता है आपका राष्ट्रपति। किसका रहेगा? राष्ट्रपति का। एक होती है आपकी संचित निधि। कौन सी निधि होती है? संचित निधि। तो संचित निधि जो आपकी केंद्र सरकार है, केंद्र सरकार का एक तरीके से इस पर आपका नियंत्रण रहता है। और संचित निधि का विवरण कौन से आर्टिकल मिलता है? दो में मिलता है। किसमें मिलता है आपका? दो में संचित निधि का विवरण मिलता है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद सैन्य या शैक्षणिक मामलों को छोड़कर किसी भारतीय राज्य द्वारा किसी उपाधि को प्रदान करने पर रोक लगाता है? आपको बताना है ऐसा कौन सा आपका आर्टिकल है। इसमें आर्टिकल 18 वन, आपका आर्टिकल 15, आर्टिकल 10, आर्टिकल 20, इनमें से आपको बताना है कौन सा आपका इससे संबंधित है। बताएंगे सभी उपाधियों से संबंधित आपका कौन सा है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा 18 फर्स्ट। कौन सा हो जाएगा? 18 फर्स्ट। तो ये आपका इससे संबंधित है, उपाधियों से संबंधित। क्लियर हो गया। उसके बाद में आप पढ़ते हैं आर्टिकल 15 में क्या है? धर्म जाति। क्या है? धर्म जाति मूल वंश। क्या है? धर्म जाति मूल वंश। और क्या है आपका? जन्म स्थान, मूल वंश है, जन्म स्थान है। और क्या है आपका? लिंग। और क्या है आपका? लिंग। तो इनके आधार पर क्या है? भेद करने से रोकता है। धर्म जाति मूलवंश जन्म स्थान और आपका लिंग के आधार भेद करने से कौन रोकता है? अनुच्छेद 15। अनुच्छेद 10 क्या है? ये नागरिकता से संबंधित है। किससे संबंधित है? नागरिकता से संबंधित है। अनुच्छेद 20 आप पढ़ते हैं, दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षक। क्या है? अनुच्छेद 20 दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षक। तो ये अनुच्छेद आपका 20 में दिया गया है, दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षक। ये भी आपको ध्यान रखना है, दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षक। क्लियर हो गया? क्लियर हुआ। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है सुल्तान सुल्तानगंज बिहार भागलपुर के पास खोजी गई गौतम बुद्ध की विशाल प्रतिमा। विशाल प्रतिमा किस काल की है? मौर्य काल, गुप्त काल, शुंग काल या नंदवंश? तो आपको बताना है इसमें से कौन से काल की इसको माना जाता है। बताएंगे सभी, कमेंट करके बताएंगे। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका गुप्त काल। ठीक है, गुप्त काल। तो गुप्त काल आप पढ़ते हैं, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था आपका? श्रीगुप्त। कौन था? श्रीगुप्त। और वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? वास्तविक संस्थापक माना जाता है चंद्रगुप्त फर्स्ट को। किसको माना जाता है? चंद्रगुप्त फर्स्ट को माना जाता है। तो आपको याद रखना है गुप्त काल का आपका माना जाता है, जो सुल्तानगंज बिहार के पास गौतम बुद्ध की विशाल प्रतिमा है। गौतम बुद्ध से आपसे पूछा जाए गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था, ये याद रखेंगे सिद्धार्थ। आपसे पूछा जाए पिता का नाम क्या था, शुद्धोधन याद रखेंगे। माता का नाम क्या था, माता का नाम याद रखेंगे माया देवी। पालन पोषण किसने किया, पालन पोषण याद रखेंगे महाप्रजापति गौतमी। किसने किया था? महाप्रजापति गौतमी। आपसे पूछा जाएगा जी पत्नी का नाम क्या है, पत्नी का नाम याद रखेंगे यशोधरा। पुत्र का नाम क्या है, पुत्र का नाम आप याद रखेंगे राहुल। घोड़े का नाम आप याद रखेंगे, घोड़े का नाम क्या है, कंथक है। और सारथी का नाम क्या है, चन्ना या चाण। तो ये क्वेश्चन है जो आपके रिपीट होते हैं, चन्ना या चाण। आपसे पूछा जाए गौतम बुद्ध ने, गौतम बुद्ध ने आपसे पूछा जाएगा तो आपका प्रथम उपदेश कहाँ पे दिया था, प्रथम उपदेश आप याद रखेंगे सारनाथ वाराणसी में प्रथम उपदेश दिया। और उसके बाद सर्वाधिक उपदेश कहाँ पे दिए, तो ये आपके दिए थे श्रावस्ती। श्रावस्ती, श्रावस्ती कहाँ पर है, कौशल महाजनपद था। कौशल महाजनपद की कैपिटल क्या थी, श्रावस्ती।
और अंतिम उपदेश आप पढ़ते हैं तो गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ पे हुई थी? तो जन्म तो हुआ था कहाँ पर आपका जन्म अगर आपसे पूछ रहा है, लुम्बिनी नेपाल। लुम्बिनी नेपाल में आपका जन्म हुआ, लुम्बिनी नेपाल, लुम्बिनी नेपाल में जन्म हुआ। और इसकी जानकारी हमें कौन से अभिलेख से मिलती है? रुम्मिन देई। कौन सा अभिलेख आपका? रुम्मिन देई। रुम्मिन देई स्तंभ लेख से हमें जानकारी मिलती है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। और मृत्यु कहाँ पर हुई थी? मृत्यु हुई थी आपकी कुशीनगर, कुशीनगर देवरिया उत्तर प्रदेश में। और आप याद रखेंगे कि अंतिम उपदेश भी कहाँ पे दिया था? कुशीनगर में। और अंतिम उपदेश किसको दिया था? अंतिम उपदेश दिया था सुभद्र को। किसको दिया था? सुभद्र को। किसको दिया? सुभद्र को आपका दिया था। क्लियर हो गया। आप पढ़ते हैं जी, किस बौद्ध सम्मेलन के दौरान बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया? तो चतुर्थ बौद्ध सम्मेलन के दौरान बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया। चतुर्थ बौद्ध सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था आपका कुंडलवन। कुंडलवन कहाँ पर आपका? जम्मू कश्मीर। किसके शासनकाल में किया गया? कनिष्क के शासनकाल में। किसके शासनकाल में आपका? कनिष्क के शासनकाल में दो भाग हो गए, एक हो गया आपका हीनयान और एक कौन सा हो गया? एक हो गया आपका महायान। एक क्या हो गया? हीनयान और एक कौन सा हो गया आपका? महायान। इतना भी आप इसमें याद रखेंगे। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी में महीन कणों का अनुपात बड़े कणों की तुलना में अपेक्षाकृत अधिक होता है? तो ऐसी कौन सी आपकी मिट्टी? रेतीली मिट्टी, काली मिट्टी, बलुई मिट्टी या चिकनी मिट्टी? इनमें से आपको बताना है कौन सी मिट्टी ऐसी है। बताएं सभी, कमेंट करके बताएंगे, बताएंगे। इसमें सही आंसर क्या है? सही आंसर होगा आपका चिकनी मिट्टी। सही आंसर क्या है आपका? चिकनी मिट्टी। किसका अनुपात आपका होगा इस तरीके का? चिकनी मिट्टी का अनुपात आपका इस तरीके का मिलेगा। नेक्स्ट है, भारत के साथ व्यापार पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के एक अधिकार को किस वर्ष कानून द्वारा तोड़ा गया था? तो आपको बताना है। तो इसमें क्या है, इस कानून को तोड़ करके 20 वर्षों के लिए इसे बढ़ा दिया गया। तो ऐसा कौन सा अधिनियम? अठारह सौ सात, अठारह सौ अट्ठावन, अठारह सौ तेरह, अठारह सौ पच्चीस बताएंगे। इसमें कौन सा अधिनियम है? ऐसा अधिनियम है अठारह सौ तेरह। इसमें कंपनी का व्यापार एक अधिकार पत्र था, इसे तोड़ करके, लेकिन यहाँ पे एक छूट दे दी गई कि आप आगे ऐसे 20 वर्षों के लिए और कर सकते हैं। लेकिन जो पूर्ण रूप से हमने समाप्त किया था, पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से आप याद रखेंगे, पूर्ण रूप से हमने किस अधिनियम के माध्यम से? 1833। कौन सा अधिनियम है? 1833 अधिनियम के माध्यम से हमने पूर्ण रूप से इसे समाप्त कर दिया था। क्लियर हो गया। 1833 अधिनियम के माध्यम से इसे समाप्त कर दिया था। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन को मिनी संविधान भी कहा जाता है? तो कौन सा है? अड़तीसवां, पैंतीसवां, बयालीसवां, चालीसवां। बताएंगे सभी, इसमें कमेंट करके बताएं। मिनी संविधान संशोधन किसे कहा जाता है? मिनी संविधान किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। कौन सा है? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर।
इसी में आपने पढ़ा होगा, जो आप पढ़ते हैं बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा, तो दस मूल कर्तव्य आपके जोड़े गए इस के द्वारा, दस मूल कर्तव्य आपने पढ़े होंगे। और आपकी कौन सी कमेटी बनाई गई थी इस मूल कर्तव्य के लिए? सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी। तो उसके आधार पे हमने दस मूल कर्तव्य आपके जोड़े। इसी में आपने पढ़ा होगा जो संविधान के प्रस्तावना थी उसमें तीन शब्द जैसे समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ये हमने जोड़े। इसी अधिनियम के माध्यम से क्या किया, इसी अधिनियम के माध्यम से क्या किया गया, जो आपके राज्य सूची के विषय थे, राज्य सूची के कुछ विषय थे, उनको समवर्ती सूची में आपका शामिल कर दिया गया। उसके बाद इसी अधिनियम के माध्यम से विधानसभा और जो लोकसभा थी इनका कार्यकाल पाँच वर्ष से बढ़ा करके कितना कर दिया गया, छः वर्ष कर दिया गया। तो इस तरीके से इसमें बहुत सारे आपके प्रावधान थे जो इस माध्यम से आपके किए गए। इसी कारण इसे मिनी संविधान के नाम से जाना जाता है। मिनी संविधान किसे कहा जाता है? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारत विश्व का सात, भारत विश्व का सबसे बड़ा देश है जिसे वर्ग किलोमीटर भूमि क्षेत्र मापा जाता है। तो आपको बताना है भारत क्षेत्रफल के आधार पर कौन सा बड़ा देश है? चौथा, सातवां, तीसरा, दूसरा, इनमें आपको बताना है, बताएँगे सभी। तो आप अगर क्षेत्रफल के आधार पर बात करें, क्षेत्रफल के आधार पर, तो इसमें आप एक कोड याद रखेंगे, रुक चीन, ठीक है, रुक चीन अब आया भारत। तो इसमें आप याद रखेंगे रुक चीन अब आया भारत। यहाँ से आपसे निकल करके जो क्षेत्रफल वाले देश हैं, जो बड़े देश हैं, वो सभी आपके निकल करके आ जाएँगे। रूस से क्या बन जाएगा? रूस से बन जाएगा आपका रूस। क्या है रूस? कैसे क्या बन जाएगा? कैसे बन जाएगा कनाडा। चीन से क्या बन जाएगा आपका चीन। ऐसे क्या बन जाएगा? ऐसे बन जाएगा अमेरिका। क्या बनेगा? अमेरिका। वैसे क्या बन जाएगा? वैसे बन जाएगा आपका ब्राजील। क्या बनेगा? ब्राजील। आया से क्या बन जाएगा? आया से बन जाएगा ऑस्ट्रेलिया। क्या बन जाएगा? आया से ऑस्ट्रेलिया। और भारत से क्या बनेगा आपका भारत। क्या बनेगा? भारत। अब इनके नंबर देख लेंगे जी। नंबर क्या है? नंबर याद रखेंगे। नंबर एक क्या है? रूस। नंबर दो कनाडा। नंबर तीन चीन। नंबर चार अमेरिका। नंबर पाँच ब्राजील। नंबर छः ऑस्ट्रेलिया। और नंबर सात क्या है आपका? भारत। नंबर सात क्या है? भारत। तो इस तरीके से आप याद रखेंगे ये क्षेत्रफल के आधार पर आपके देश है रूस, कनाडा, चीन, अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया और भारत। क्लियर हो गया? तो अब आपको याद रखना है इनको। तो भारत कौन सा हो जाएगा? भारत हो जाएगा आपका सातवां। कौन सा हो जाएगा? सातवां सबसे बड़ा आपका है। और उसके बाद भारत का क्षेत्रफल अगर कुल पूछ रहा है तो बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ये भारत का कुल क्षेत्रफल है। और प्रतिशत में पूछे तो भारत प्रतिशत में कौन सा है? दो दशमलव चार दो प्रतिशत ये भारत का आपका हिस्सा है, विश्व के कुल आपका जो हिस्सा है, विश्व के कुल हिस्सा का। तो ये याद रखें रूस, कनाडा, चीन, अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया और भारत। आपसे पूछे यहीं पे रूस है, जैसे रूस है, रूस, रूस की कैपिटल क्या है? रूस की कैपिटल आप याद रखेंगे क्या है? मास्को है। कनाडा की कैपिटल अगर आपसे पूछा जा रहा है क्या है? ओटावा है। चीन की क्या है? चीन की याद रखेंगे क्या है जी? बीजिंग है। चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग है। अमेरिका की क्या है? अमेरिका की याद रखेंगे वाशिंगटन डीसी है। क्या है? वाशिंगटन डीसी है। ब्राजील की क्या है? ब्राजील की याद रखेंगे क्या है? ब्राजीलिया है। ब्राजील की क्या है? ब्राजीलिया। ऑस्ट्रेलिया की आपसे पूछे ऑस्ट्रेलिया की क्या है? ऑस्ट्रेलिया की याद रखेंगे कैनबरा। और भारत की क्या है? भारत की याद रखेंगे क्या है? नई दिल्ली। भारत की कैपिटल क्या है आपके? नई दिल्ली। तो ये भी थोड़ा सा इसमें ध्यान रखेंगे। तो भारत का क्रम कौन सा हो जाएगा? भारत का क्रम हो जाएगा आपका सातवां। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है? केंद्र शासित प्रदेश आपको बताना है, यूनियन टेरिटरी। तो भारत में वर्तमान में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो यहाँ पे पूछा है कि सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? चंडीगढ़, लक्षद्वीप, लद्दाख, जम्मू कश्मीर। तो भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? कितने हैं आपके? 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। अब 8 केंद्र शासित प्रदेश आपके कौन कौन से हैं उन्हें एक आप रफली तरीके से आप देख लेंगे। 8 केंद्र शासित प्रदेश आपके कौन कौन से हैं उनको जरा आप देख लेंगे, रफली माध्यम से आप देख लेंगे। तो 8 केंद्र शासित प्रदेश जो हैं उनको देखेंगे तो आप याद रखेंगे नंबर 1 आप याद रखेंगे कौन सा आपका लद्दाख। लद्दाख के साइड में यहाँ पे कौन सा हो जाएगा नंबर दो, नंबर दो याद रखेंगे कौन सा हो जाएगा आपका जम्मू कश्मीर। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे जी, नंबर तीन याद रखेंगे कौन सा हो जाएगा, नंबर तीन हो जाएगा आपका चंडीगढ़। क्या हो जाएगा? चंडीगढ़। नंबर चार कौन सा हो जाएगा, नंबर चार आप याद रखेंगे कौन सा हो जाएगा आपका दिल्ली हो जाएगा नंबर चार। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे आ जाएंगे, इधर आपका कौन सा है, इधर याद रखेंगे नंबर पाँच, इसे याद रखेंगे दादर नगर हवेली। क्या है? दादर नगर हवेली। और ये दोनों एक साथ कर दें, दादर नगर हवेली पहले अलग अलग थे, दादर नगर हवेली एवं क्या है दमन एवं दीव। क्या है? एवं दमन तथा दीव, दादर नगर हवेली तथा दमन एवं दीव, ऐसे लिखना है। दादर नगर हवेली, दादर नगर हवेली तथा दमन एवं दीव, दमन एवं दीव, ये कि आपका ये हो जाएगा नंबर पाँच। नेक्स्ट आप एक यहाँ पर आपका छोटा सा नंबर छः, इसे याद रखेंगे, इसका नाम क्या है? लक्षद्वीप। क्या है? लक्षद्वीप। एक आप यहाँ पे याद रखेंगे, ये तीन पार्ट हैं इसके अलग अलग, ठीक है। जैसे माहे, माहे कहाँ पर है? केरल में, यनम आंध्र प्रदेश में, और कराईकल कहाँ पर है? तमिलनाडु में। और इसका नाम क्या है? इसका नाम है पांडिचेरी या पुदुचेरी, इसको आप बोलते हैं पांडिचेरी। और पांडिचेरी नंबर सात और नंबर आठ आप याद रखेंगे, इस तरीके से यहाँ पे इसका विस्तार है। और इसका नाम क्या है? अंडमान निकोबार। क्या नाम है?
अंडमान निकोबार, इसका नाम है अंडमान निकोबार। क्लियर हो गया अंडमान निकोबार। तो आपके टोटल कितने हो गए? ये हो गए आपके आठ केंद्र शासित प्रदेश। कितने हो गए? आठ केंद्र शासित प्रदेश। अब यहाँ पे पूछा है कि जो क्षेत्र क्षेत्रफल के आधार पे, क्षेत्रफल के आधार पे, क्षेत्रफल के आधार पे आपका सबसे छोटा कौन सा है? तो क्षेत्रफल के आधार पे सबसे छोटा पूछे तो कौन है आपका? लक्षद्वीप है। और सबसे बड़ा अगर आपसे पूछा जा रहा है, सबसे बड़ा क्षेत्रफल के आधार पे, इसे आप याद रखेंगे कौन है? जम्मू कश्मीर। कौन है आपका? जम्मू कश्मीर। क्लियर हो गया, कौन है? जम्मू कश्मीर। तो आपके आठ केंद्र शासित प्रदेश है, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जम्मू कश्मीर है और सबसे छोटा कौन है? सबसे छोटा आपका लक्षद्वीप। कौन है? लक्षद्वीप। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची में राज्य सूची में वर्णित है? तो आपको बताना है कि राज्य सूची का कौन सा विषय है? युद्ध और शांति, रेलवे, प्रत्यर्पण और क्या है बाजार और मेले। इनमें से आपको बताना है कि कौन सा विषय आपका शामिल है। बताएँगे सभी। निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची में राज्य सूची में वर्णित है? युद्ध और शांति, रेलवे, प्रत्यर्पण, बाजार और मेले। इनमें से आपको बताना है। तो बाजार और मेले, बाजार और मेले ये कौन सी सूची का विषय है? ये आपका राज्य सूची का विषय है। बाकी ये तीनों जो आपके विषय हैं, युद्ध युद्ध और शांति, रेलवे, प्रत्यर्पण, ये आपको याद रखना है ये कौन सी सूची के विषय हैं? ये आपके केंद्र सूची के विषय। कौन सी सूची के विषय? केंद्र सूची के विषय। तो सातवीं जो आपकी अनुसूची है उसमें इन तीनों अनुसूची के बारे में विवरण मिलता है। जैसे एक कौन सी होती है? एक होती है आपकी संघ सूची, संघ सूची। एक कौन सी होती है? एक होती है आपकी राज्य सूची। और एक कौन सी होती है? एक होती है आपकी समवर्ती सूची। संघ सूची, राज्य सूची और एक कौन सी होती है? एक होती है आपकी समवर्ती सूची। आपसे पूछा जाएगा इनमें विषय कितने? संघ सूची में आपसे पूछे कितने विषय आपके सौ हैं, राज्य सूची में पूछे कितने आपके इकसठ हैं और समवर्ती सूची में पूछे आपके कितने विषय हैं? बावन। संघ सूची में तो ऐसे विषय आते हैं जिन पर केंद्र सरकार को कानून बनाने का अधिकार है, राज्य सूची में वो आएँगे जिन पर आपके राज्य सरकार को कानून बनाने का अधिकार है और समवर्ती सूची में वो आएँगे जिन पर आपका कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार राज्य सरकार दोनों को है। लेकिन अगर विवाद की स्थिति आएगी तो केंद्र सरकार के द्वारा जो बनाया गया कानून है वो आपको मान्य होगा। तो ये तीन आपकी सूची होती है, संघ सूची, राज्य सूची और क्या है आपकी समवर्ती सूची। क्लियर हुआ? आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित है? बताना है आपको कौन सा ऐसा आपका अनुच्छेद है जो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित है। तीन सौ तैतालीस, तीन सौ सैतालीस, तीन सौ अड़तीस, तीन सौ पचास आपको बताना है, बताएँगे सभी। तो तीन आयोग आप पढ़ते हैं, एक तो कौन सा आयोग है? एक तो है एससी आयोग। कौन सा है? एससी आयोग।
एक कौन सा है? एक आपका एसटी आयोग और एक कौन सा आयोग है? एक आपका ओबीसी आयोग। ये तीन आपके आयोग है जो आपका जातियों के आरक्षण के, आपका उनको जातियों का जो आरक्षण है उनको लाभ दिलाने के लिए इन आयोग की आपकी स्थापना की गई है। तो अब इसमें से आपको जानना है जो एससी आयोग है, एससी आयोग, तो एससी आयोग आप पढ़ते हैं, ये कौन से आर्टिकल में? आर्टिकल 338। कौन सा आर्टिकल है? 338। उसके बाद में पहले एससी और एसटी आयोग एक साथ थे, लेकिन फिर बाद में हमने एक संशोधन किया और उस संशोधन के द्वारा आर्टिकल 338 ए हमने जोड़ा और एसटी आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया अलग से। तो इसके लिए हमने कौन सा संशोधन किया? नवासीवां संविधान संशोधन। और ये हमने किस वर्ष किया था? ये किया था हमने 2003। तो ऐसे भी आ जाता है क्वेश्चन कि एसटी आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? तो नवासीवां संविधान संशोधन 2003 के द्वारा। और कौन से आर्टिकल में की गई? 338 ए। क्लियर हुआ। उसके बाद ओबीसी आयोग, ओबीसी आयोग किसमें? आर्टिकल 338 बी। किसमें? 338 बी। इसे भी हमने आपका संवैधानिक दर्जा दिया है, इसे भी संवैधानिक दर्जा दिया हमने। तो इसे संवैधानिक दर्जा 102वां संविधान संशोधन के द्वारा इसे कब मिला था? इसे मिला था 2018 में। ये तीनों मोस्ट इंपोर्टेंट आपके क्वेश्चन है। आपसे पूछा जा रहा है जी, क्वेश्चन पूछेंगे एससी आयोग, एससी आयोग कौन से आर्टिकल में? 338 में। आपसे पूछे एसटी आयोग किसमें? 338 ए में। और ओबीसी आयोग पूछे तो किसमें है आपका? 338 बी में। क्लियर हुआ। आपसे पूछेगा नवासीवां संविधान संशोधन द्वारा कौन सा आपका आयोग बनाया गया? एसटी आयोग। और 102वां संविधान संशोधन द्वारा ये कौन सा आयोग बनाया गया? ओबीसी आयोग। कौन सा बनाया गया? ओबीसी आयोग। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध चित्रकार ने बेल्जियम दूतावास के लिए एक वास्तुकार के रूप में भी काम किया, जो भारत में 20वीं शताब्दी की बेहतरीन इमारतों में से एक है? बताएंगे सतीश गुजराल, एम एफ हुसैन, जतिन दास, तैयब मेहता। थोड़ा अलग सा क्वेश्चन आपका, लेकिन बताएंगे सभी। इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा इसका सतीश गुजराल। क्या होगा आपका? सतीश गुजराल, ये इसका आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन, यहाँ पे ऑप्शन ही नहीं है, ऑप्शन आपके नहीं है यहाँ पे, चलो आप बिगैर ऑप्शन के बताएंगे इसमें कौन कौन आपके शामिल थे। निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन एचआरए का एक महत्वपूर्ण सदस्य था, जिसने अपने सहयोगियों के साथ काकोरी में ट्रेन डकैती को अंजाम दिया था? तो आपने पढ़ा होगा काकोरी कांड। कौन पढ़ा आपने? काकोरी कांड आप पढ़ते हैं, काकोरी कांड। तो काकोरी कांड आप पढ़ते हैं जी। काकोरी कांड आपका कब घटित हुआ था? ये घटित हुआ था आपका 9 अगस्त 1925। कब घटित हुआ था? 9 अगस्त 1925 को घटित हुआ था। इसमें क्या हुआ था?
सहारनपुर से कहाँ? सहारनपुर से कहाँ से आपका? सहारनपुर। सहारनपुर से ट्रेन कहाँ जा रही थी? सहारनपुर से जा रही थी आपके लखनऊ। सहारनपुर से लखनऊ जा रही थी ट्रेन, लेकिन लखनऊ से ही पहले एक आपका स्थानीय स्टेशन पड़ता है काकोरी। काकोरी में क्या है? काकोरी पहुँचने के बाद में इस ट्रेन को आपके कितने आरोपी थे? चार आरोपी थे। कितने आरोपी थे? चार। चार आरोपी में कौन कौन है? एक तो आप याद रखेंगे, एक थे आपके राम प्रसाद बिस्मिल। क्या नाम है? एक थे आपके राम प्रसाद बिस्मिल। एक आप याद रखेंगे अशफाक उल्ला खां। क्या नाम है? अशफाक उल्ला खां, अशफाक उल्ला खां। और एक आप याद रखेंगे राजेंद्र लाहिड़ी। कौन है? राजेंद्र लाहिड़ी। और उसके बाद एक और याद रखेंगे, एक और व्यक्ति कौन है? एक और व्यक्ति है रोशन सिंह। तो इन चारों व्यक्तियों के द्वारा ये सरकारी खजाना लेकर के आपके ट्रेन जा रही थी। तो सरकारी खजाने को इन्होंने लूट लिया। रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान, राजेंद्र लाहिड़ी और कौन है? रोशन सिंह। फिर बाद में इनको गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तार करने के बाद में इन्हें फांसी दे दी गई। तो रामप्रसाद बिस्मिल को अगर आपसे पूछा जाए रामप्रसाद बिस्मिल को कहाँ पे दी गई फांसी, ऐसे स्थान भी पूछ लेते हैं, तो इनको कहाँ पे दी गई थी? गोरखपुर में। आपसे पूछे अशफाक उल्ला खां को कहाँ पे दी गई थी, इनको कहाँ पे दी गई थी? फैजाबाद में। कहाँ पे? फैजाबाद में। राजेंद्र लाहिड़ी को कहाँ पे दी गई, इनको आप याद रखेंगे, इनको कहाँ पे दी गई थी? गोंडा में। कहाँ पे? गोंडा में। रोशन सिंह को कहाँ पे दी गई थी? रोशन सिंह को दी गई थी इलाहाबाद में। कहाँ पे? रोशन सिंह को आपकी कहाँ पे दी गई थी? इलाहाबाद में। क्लियर हो गया। रोशन सिंह को कहाँ पे दी गई? इलाहाबाद। ये आपको याद रखना है। तो काकोरी कांड में सरकारी खजाना लूट लिया था, 9 अगस्त 1925 को आपको हुआ है। सहारनपुर से लखनऊ आपकी ट्रेन जा रही थी। ये इसमें आपके क्वेश्चन है, इनको आपको ध्यान रखना है। क्लियर हो गया। इसमें ऑप्शन नहीं था, ये सब इसके आरोपी हैं। ऑप्शन में एक पूछा था, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है सभी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रमुख नदी है, पूरब की ओर बहने वाली नदी नहीं है? आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी है जो पूरब की ओर नहीं बहती। ये चार नदी आपके सामने, गोदावरी, कावेरी, कृष्णा, नर्मदा, इनमें से आपको बताना है। नदियों की अगर बात करें, नदियों की बात करें, जैसे गोदावरी की बात करते हैं, गोदावरी, गोदावरी आपकी कहाँ से निकलती है? ये आपकी निकलती है त्र्यंबकेश्वर। कहाँ से निकलती है? त्र्यंबकेश्वर। त्र्यंबकेश्वर कहाँ पर है? ये आपका नासिक में है। और नासिक कहाँ पर है? नासिक आपका महाराष्ट्र, ठीक है। नासिक कहाँ पर है? महाराष्ट्र। तो गोदावरी नदी इस तरीके से आपका पूरब की ओर बहते हुए और ये कहाँ गिर जाती है? ये गिर जाती है बंगाल की खाड़ी में। कहाँ गिर जाएगी? बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। क्लियर हो गया। आप पढ़ते हैं कि बूढ़ी गंगा, आपने पढ़ा होगा किसे कहा जाता है बूढ़ी गंगा? गोदावरी नदी को कहा जाता है। कावेरी की बात करें, कावेरी नदी, कावेरी नदी कहाँ से निकलती है? ये निकलती है आपकी कुर्ग कर्नाटक से। कहाँ से निकलती है कावेरी नदी? कावेरी नदी निकलती है आपकी कुर्ग कर्नाटक से निकलती है। कावेरी नदी कुर्ग कर्नाटक से निकलेगी और कुर्ग कर्नाटक से निकल करके आपने पढ़ा होगा पूरब की ओर बहते हुए ये भी कहाँ गिर जाती है? ये भी आपकी बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। आप पढ़े होंगे दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है? दक्षिण भारत की गंगा कौन सी नदी है? कावेरी नदी।
आप आते हैं जी कृष्णा नदी। कृष्णा नदी कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है? निकलती है महाबालेश्वर। कहाँ से निकलती है? महाबालेश्वर। महाबालेश्वर महाराष्ट्र से आपकी निकलती है और ये आपकी पूरब की ओर बहते हुए ये भी कहाँ गिर जाती है? ये भी बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। कहाँ गिर जाएगी? बंगाल की खाड़ी में गिर जाएगी। क्लियर हो गया? नेक्स्ट, अब है नर्मदा नदी। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? नर्मदा। नर्मदा नदी आप पढ़ेंगे, नर्मदा नदी। तो नर्मदा नदी आप पढ़ेंगे, नर्मदा नदी। नर्मदा नदी की अगर बात करें तो ये सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, तो सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की कौन सी चोटी? अमरकंटक। अमरकंटक आपकी यहाँ से निकलती है, अमरकंटक से, अमरकंटक से निकल करके पश्चिम की ओर बहते हुए, पश्चिम की ओर बहते हुए ये खंबात की खाड़ी कहाँ पे गिरेगी? खंबात की खाड़ी के पास आपकी गिर जाती है। और खंबात की खाड़ी कहाँ पर है? ये आपकी अरब सागर में स्थित है। कहाँ पर है? अरब सागर। कहाँ पर है? अरब सागर में स्थित है खंबात की खाड़ी। यहाँ पे आपकी ये नदी गिर जाएगी। आपने पढ़ा भी होगा नर्मदा नदी, सरदार सरोवर बांध परियोजना। क्या है? सरदार सरोवर बांध परियोजना। तो सरदार सरोवर बांध परियोजना ये कौन सी नदी पर स्थित है? सरदार सरोवर बांध परियोजना, इसे आप याद रखेंगे। ये कौन सी नदी पर है? ये आपकी नदी याद रखेंगे। कौन सी नदी? आपकी नर्मदा नदी। कौन सी नदी है? नर्मदा नदी पर स्थित है सरदार सरोवर बांध परियोजना। अमरकंटक चोटी से आपकी निकलती है नदी, खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। खंबात की खाड़ी कहाँ पर? आपका अरब सागर में। ये भी आप ध्यान रखेंगे। आपसे पूछा जाएगा भ्रंश घाटी से होकर जाने वाली नदी कौन सी है? भ्रंश घाटी। भ्रंश घाटी तो दो पर्वतों के बीच में जो संकरा भाग होता है उसे क्या बोलते हैं? भ्रंश घाटी। तो भ्रंश घाटी से दो नदी बहकर, दो नदी बहती है, एक कौन सी नर्मदा और दूसरी कौन सी है? दूसरी नदी का नाम आपका ताप्ती। नर्मदा और ताप्ती ये भ्रंश घाटी से होकर के आपके जाती हैं। क्लियर हो गया? तो इतना इसमें फैक्ट वाले क्वेश्चन है, इनको ध्यान रखेंगे। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका नर्मदा नदी। कौन सा हो जाएगा? नर्मदा नदी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने ग्यारह सौ बानवे में तराइन के दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हराया था? आप बताएंगे सैफुद्दीन सूरी, मोहम्मद गौरी, शेरशाह सूरी, मोहम्मद इब्न सूरी, इनमें से आपको बताएंगे, बताएंगे सभी। तो आपने पढ़े होंगे, इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा मोहम्मद गौरी। कौन है आपका? मोहम्मद गौरी। आपने पढ़ा होगा मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी में आप पढ़ते हैं जो मोहम्मद गौरी है, तो मोहम्मद गौरी के द्वारा भारत में तीन प्रमुख युद्ध हैं। एक तो तराइन का फर्स्ट युद्ध है, ठीक है, तराइन का प्रथम युद्ध। तराइन का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था? इधर से थोड़ा लिखते हैं, तराइन का प्रथम युद्ध। तराइन का प्रथम युद्ध आपने पढ़ा होगा, तराइन का प्रथम युद्ध। तो तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था जी? ये हुआ था आपका ग्यारह सौ इक्यानवे में, ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ। अब आपसे पूछा जाएगा तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ? तराइन का द्वितीय युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध आप याद रखेंगे कब हुआ था? ग्यारह सौ बानवे में। और एक आप याद रखेंगे चंदावर का युद्ध। चंदावर का युद्ध कब हुआ था? चंदावर का युद्ध ये याद रखेंगे जी कब हुआ था? ग्यारह सौ चौरानवे में। कब हुआ? ग्यारह सौ चौरानवे में आपका हुआ।
अब आपको याद रखना इसमें तराइन के प्रथम युद्ध में जो पृथ्वीराज चौहान है, कौन है? पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान ने किसको पराजित कर दिया? पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को पराजित कर दिया। किसको पराजित कर दिया? मोहम्मद गौरी को पराजित कर दिया पृथ्वीराज चौहान ने। पहले वाले में। दूसरे में क्या हुआ? दूसरे वाले में जो मोहम्मद गौरी है, मोहम्मद गौरी ने किसको पराजित कर दिया? मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित कर दिया। किसको पराजित कर दिया? धोखे से पृथ्वीराज चौहान को पराजित कर दिया। और ग्यारह सौ चौरानवे में आप पढ़ते हैं, ग्यारह सौ चौरानवे में जो मोहम्मद गौरी है, मोहम्मद गौरी ने किसको पराजित कर दिया? मोहम्मद गौरी। तो गहड़वाल वंश के शासक हैं और गहड़वाल वंश का शासक कौन है? राजा जयचंद। तो राजा जयचंद को आपका, ये आपका कौन से युद्ध में? चंदावर के युद्ध में पराजित कर दिया। तो ये तीनों आपके युद्ध बड़े महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन आपके आते रहते हैं इनमें से। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? चंदावर का युद्ध मोहम्मद गौरी ने जयचंद को पराजित कर दिया। अब यहाँ से पूछा, निम्नलिखित में से किसने ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन के दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हराया था? तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा मोहम्मद गौरी। क्या हो जाएगा आंसर? मोहम्मद गौरी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट आगे देखेंगे। नेक्स्ट है, बहमनी साम्राज्य की स्थापना किसने की? मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन बहमन शाह, फिरोज शाह बहमनी, मीर जाफर। इनमें से आपको बताना है बहमनी साम्राज्य। बहमनी साम्राज्य, बहमनी साम्राज्य आपसे पूछा जाए, इसका आंसर क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन बहमन शाह। इसके द्वारा कौन सा साम्राज्य स्थापित किया गया था? बहमनी साम्राज्य इनके द्वारा स्थापित किया गया था। लास्ट क्वेश्चन है आज के पेपर एनालिसिस का, लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी उन तीन नदियों में से एक है जिनकी परस्पर क्रिया उत्तरी मैदानों निर्माण के लिए उत्तरदायी है? आपको बताना है कि कौन सी नदी ऐसी है जिसके द्वारा उत्तर के मैदान का निर्माण किया जाता है। भीम नदी है, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र, महानदी, इनमें आप बताएँगे। तो उत्तर का जो मैदान है, उत्तर का जो मैदान है वो कौन सी नदी बनाएगी? ब्रह्मपुत्र नदी बनाएगी। ठीक है, गोदावरी आपकी दक्षिण भारत में बहती है, महानदी आप उत्तर भारत में नहीं कह सकते क्योंकि पूर्वी जो भारत है तो आप वहाँ पे आपकी ये बहती है महानदी। उसके बाद में भीम नदी आप पढ़ते हैं, तो गोदावरी नदी दक्षिण भारत, तो ब्रह्मपुत्र नदी आपने पढ़ा होगा, कौन सी नदी आपकी? ब्रह्मपुत्र नदी। तो ब्रह्मपुत्र नदी आप पढ़ते हैं, ब्रह्मपुत्र नदी आपकी कहाँ से निकलती है? ब्रह्मपुत्र नदी आपकी निकलती है ये चेमयुंग डुंग से निकलती है। कहाँ से निकलती है? चेमयुंग डुंग। ये एक आपका स्थान है चेमयुंग डुंग। चेमयुंग डुंग ये आपका कहाँ पर है? ये आपका तिब्बत में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? चेमयुंग डुंग ये तिब्बत में स्थित है। यहाँ से आपकी ये नदी निकलेगी। कौन सी नदी निकलेगी? नदी का नाम क्या है? नदी का नाम है ब्रह्मपुत्र नदी। उसके बाद में यहाँ पे भारत में कौन से राज्य में प्रवेश करेगी? अरुणाचल प्रदेश। सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करने के बाद में असम राज्य में जाएगी। कौन से में? असम में।
असम राज्य में जाने के बाद में विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप आप पढ़ते हैं। नदी द्वीप का नाम क्या है? माजुली द्वीप। माजुली द्वीप का आपका निर्माण करेगी, माजुली द्वीप का निर्माण करेगी। उसके बाद में कहाँ चली जाएगी? उसके बाद में चली जाएगी बांग्लादेश में। कहाँ पे चली जाएगी? बांग्लादेश में। फिर इधर से एक नदी आ जाती है गंगा। गंगा और जो ब्रह्मपुत्र है इसकी संयुक्त धारा को हम किस नाम से जानते हैं? संयुक्त धारा के किस नाम से जानते हैं? मेघना के नाम से जाना जाता है। आपसे पूछे ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? इसे आप याद रखें लुइट के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? तिब्बत में अगर आपसे पूछ रहा है ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जानते हैं? लुइट के नाम से जानते हैं। आपसे पूछा जाएगा इसी में जो ब्रह्मपुत्र है, ब्रह्मपुत्र नदी की जैसे सहायक नदी है, जैसे तीस्ता है, इनको याद रखेंगे, मानस है, धनसिरी है, सुबानसिरी है, ये सब किसकी सहायक नदी है? धनसिरी, सुबानसिरी, मानस, ये सब आपके किसकी नदी है सहायक के रूप में? ये सब सहायक नदी किसकी आपके? ये सब सहायक नदी है ब्रह्मपुत्र की। दो और आप याद रखेंगे, एक कौन सी है? एक आपके दिहांग है और एक कौन सी आपकी? एक है लोहित नदी, दिहांग, और कौन सी आपकी? एक कौन सी आपकी? लोहित नदी। दिहांग और कौन सी है? दिहांग ना करके यहाँ पे दिबांग करना है आज। क्या है आपकी? एक तो है दिबांग, क्या है दिबांग, और एक कौन सी आपकी? लोहित नदी। लोहित नदी ये अरुणाचल प्रदेश में, ये आपकी कहाँ पे? ये अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी में आपके मिल जाती है। इनको भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर हो गया? ये आपको याद रखेंगे ब्रह्मपुत्र नदी से संबंधित जो आपका विवरण है, इतना इसमें आपको ध्यान रखना है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट आगे, तो आज का पेपर एनालिसिस था। अगर पेपर एनालिसिस आपको अच्छा लग रहा हो तो एक बार आप चैनल को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, और इसी के साथ मैं आपसे विदाई लेता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।